Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Exam special math booster classes में आप सभी का स्वागत है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है f x equal to sine x plus cos two x है, जहाँ पर x is greater than zero है। अब बोला गया है कि इसकी हैज़ minima for x, मतलब कौन सी वैल्यू ली जाए x की जिस पर इसका आउटपुट यानी कि हमको इस फंक्शन की वैल्यू मिनिमम मिले। So so simple f x equals to हमारे पास है sine x plus cos two x, हमने डिफरेंशिएट कर दिया, cos two x minus two sine two x आ गया। तो f x equal to cos x minus two sine two x है और एफ डबल डैश एक्स मैंने निकाल लिया डबल डेरिवेटिव, क्योंकि मुझे चेक करना है कि इसकी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू कहाँ मिलेगी। तो मुझे मैं इंटरेस्टेड हूँ यहाँ minima पे। ओके, ये T G T nineteen ninety nine का क्वेश्चन है। तो कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स और इसका हो जाएगा टू टू ज़ा four minus four cos two x. F dash x equal to zero किया मैंने तो मेरे पास क्या आ जाएगा, देखिए मेरे पास आ जाएगा f dash x equal to zero करने पर two sine two x equal to cos x, तो टू साइन टू एक्स में टू इंटू टू, यहाँ पे कॉस एक्स कॉमन ले लिया, फोर साइन एक्स बच गया अंदर में, ब्रैकेट में माइनस का वन इक्वल टू जीरो। तो either cos x equal to zero and four sine x equal to one. तो देखिए sine x equal to one upon four से रिलेटेड तो कोई आंसर है नहीं। Okay, sine x equal to one upon four से रिलेटेड कोई आंसर यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा है। एक ऑप्शन मेरे पास बच रहा cos x equal to zero, तो x equal to two n plus one pi by two, जो कि ये बैठा हुआ है। हो सकता है इसका आंसर नन ऑफ these भी हो जाए। तो आइए देखते हैं, इसको ट्रेस कर लेते हैं कि इस पर जो वैल्यू मिलेगी वो मैक्सिमम मिलेगी या मिनिमम मिलेगी। तो x equal to two n plus one pi by two के लिए मैं एक ऑप्शन ले लेता हूँ, एन इक्वल टू जीरो के लिए पाई बाई टू, और मैं डबल डेरिवेटिव चेक करता हूँ। देखिए यहाँ पे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, minus sine pi by two का मतलब हो गया माइनस वन, और cos two pi by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा माइनस का फोर, और ये कॉस हो जाएगा two pi by two, two से टू कैंसिल, कॉस पाई मतलब माइनस वन, तो ये हो गया कितना माइनस वन और प्लस फोर मतलब माइनस का सॉरी प्लस का थ्री, और that is greater than zero. और अगर डबल डेरिवेटिव जो होता है ज़ीरो से बड़ा आता है, इसका मतलब उस वैल्यू पर ये वैल्यू जो मिलेगा आपको, जो पॉइंट रखा आपने वो क्या है, पॉइंट ऑफ minima है। थोड़ा सा मैं इसको डिटेल करके बता देता हूँ। Minus sine x minus four cos two x है आपके पास। ओके, तो एफ डबल डैश एक्स जो आपके पास आया है वो आया है माइनस का sine x minus four cos two x, minus sine x minus four cos two x, और एक्स की वैल्यू जो आपने पुट करी है, क्या पुट करी है यहाँ पे, पाई बाई टू। मतलब चेक करने के लिए कुछ भी रख सकते हो आप, पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल। तो ये हो गया minus sine pi by two और minus four cos two into pi by two, two से टू कैंसिल, ये हो गया कितना माइनस का वन और माइनस का फोर, और ये हो गया माइनस वन। तो माइनस वन और प्लस का फोर कितना हो गया, प्लस का three, that is greater than zero. और अगर ग्रेटर देन ज़ीरो आता है तो जो x की वैल्यू आपने पुट करी वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा पॉइंट ऑफ minima. तो इस तरीके से आपने तो एक फिक्स वैल्यू ली है, बट आपके पास जो पॉइंट ऑफ minima आया था वो कितना आया था, x equal to two n plus one pi by two. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, सी ऑप्शन, जो कि करेक्ट भी दिया है, two n plus one pi by two is the correct answer. Thank you.